अब आधार अपडेट होगा बिना व्यूक अपडेट का और अब आधार अपडेट होगा बिना डॉर अस्टेप बेंकिंग का अपडेट करेंगे और इसमें आपको क्या का डॉक्मेंस की जौद पड़ेगे तो चलिए का इस वीडियो को सुरू करते हैं वीडियो को इस वीडियो के डिस्केशन में भी दिया गया है तो चलिए हम शुरू करते हैं अधार अपडेट करने के लिए हम नहीं तो बुक अपट्पेंट के बारे में बताएंगे क्योंकि बुक अपट्पेंट के दौरा आगर आप लोग यहाँ पे एक अपट्पेंट लेते हैं तो आपको आधार सेंटर जाना पड़ता है और नहीं हम दूर एस्टेप बेंकिं के बारे में बताएंगे क्योंकि डूर एस्टेप बेंकिंग के दौरा अगर आप लोग अधार अपडेट करते हैं तो आपको यहाँ पे एक टोकन जेनरेट होते हैं टोकन जेनरेट होने के बाद आपके घर पे इंडिया पोस्ट का जो पोस्टमें होता है वो घर पे आके आपका अधार अपडेट करते हैं तो इसके बारे में भी हम नहीं बताएंगे और हम इस वीडियो में step by step बताएंगे कि कैसे आप लोग online अपडेट करेंगे अधार करेंगे तो सबसे पहले आपको Google Chrome open कर लेना है Google Chrome open करने के बाद Google पर आपको यहां पर बहुत सारे बैनर देखने को मिल रहे हैं तो आपको यहां पर एक बिनर मिल जाएंगे myadhar.uid.gov.in इस पर आपको क्लिक करना है हाला कि इसका लिक आपको इस वीडियो में प्रवाइट करते हैं इस पर क्लिक करके आप लोग डाएंगे इसके यूज आप कर सकते हो ठीक है तो सबसे पहले आपको लोग इन पर क्लिक करना है लोग इन पर जैसे क्लिक करोगे तो आपको यहां पर आधार नमर और यह जो फिल करना है अगर आपके अधार काड में लिंक नहीं है मौईल नमबर तो इस वीडियो को आप लोग पूरा देखेगा तो हम यहां पर OTP फिल कर लिया है उसके बाद login पर क्लिक कर लिया है login पर क्लिक करने के बाद आपको बहुत सारे Quality Update का तो आगर आप लोग десятग फैंना के दोला अपडेट करना चालते तो इस पर क्लिक करेंगे अगर आप लोग अपडेट आदार online के मादिय हम से यादि कि अगर आप लोग डेक्मेंस लगा के अपने अधार काड का आपडेट करना चालते थी इस Exodus क्लिक करेंगे तो हम यहाँ पर क्लिक कर लिया है उसके बाद प्रोसिट टू योर अधार पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर अटोमेटिक स्लेक्ट रहेगा है आपको प्रोसिट टू अपडेट अधार पर क्लिक करना है ठीक है इस पर जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके स कॉर्म को आपको सभी सबस् telling करेंगे सबसे पहले हैं किर ओप में अगर आप लोग मैल है तो आप यथी का नाम बनेंगे अगर आप लोग सिमेल है तो विम वह में दो के साथ हैं एक फादर्स का नाम और एक हश्मेंट का और जिसका आप भी रहतना चाहते हैं उसका नाम यहाँ कर दो आपको यहाँ पर नाम भर ना है उसका बद्धध्स एस पर और हुब्स और सब्सक्राइब अग्र शेथ है तो यहां पर आप लोग word number fill कर सकते हो अगर गौण से नहीं हो सहर से हो तो आप लोग यहां पर sector area और locality आप लोग यहां भी फिल करोगे ठीक है तो यह फिल कर दिया है जैसे हम निचे में click करेंगे तो यह हिदी में automatic आ जागा ठीक है उसके बाद landmark है landmark भी आप यहां पर भर स select हो जाएगा district का नाम select हो जाएगा ठीक है उसके बाद village town city आपको यहां पर देखना है जो भी आपका village है वह आप लोग list के द्वारा select कर लेंगे तो चलिए हम यहां पर list के द्वारा अपना village select कर लेते हैं village select करने एक बाद आपको यहां पर manual update का option जो मिलना है इस पर आपक passport जो है वह भी लगा सकते bank account का statement लगा सकते जहां पर आपका full address है ठीक है यहां पर अगर list में देखेंगे तो बहुत सारे documents आपको available देखने को मिल जाएंगे ठीक है तो इस में से कोई एक documents का आप यूज कर सकते है जो आपके पास documents है वह आप यहां पर select करेंगे ठीक है यहां पर ST, SC, OBC certificate का भी option मिल रहा है ठीक है तो इसमें जो भी documents आपके पास होंगे वह आप लोग यहां पर select करेंगे ठीक है select करने के बाद वहीं documents आपको यहाँ पे upload करना है तब आपका होंगे जैसे यहाँ पे water identity card है आप लोग water identity card भी लगा सकते तो यहाँ पे हमने कोई एक documents select कर लिए जो मेरे पास है आपके पास जो होंगे वही select करेंगे ठीक है उसके बाद यहाँ पे upload करेंगे upload करने के बाद यहाँ पे आप लोग select कर लेंगे जो आपका file होंगे jpg में आपको select करना है select करने के बाद next पे click करेंगे जैसे next पे click करेंगे तो आपने जो भी update किये हैं वो आपको देखने को मिल जाएंगे उसके बाद trauma and condition आपको यहाँ पे नीचे में देखने को मिल रहे हैं तो इस पे आप अगर click करते हैं तो आप यहाँ पे next करेंगे next करने से पहले आप लोग यहाँ पे edit का option जो मिल रहा है इस पे click करके आप जो यहाँ पे form फिल किया है अगर इसमें कोई गलती लग रहा है तो edit पे click करके आप लोग इसे edit कर सकते हो क्योंकि यहाँ पे गरबड़ भी तो हो सकता है कोई word तो आप लोग यहाँ पे edit कर सकते हैं और documents देख सकते हो तो इतना कुछ आप कर सकते हो तो आपको edit करना है तो edit बाला option पे click करेंगे अनिया था यहाँ पे term and condition पे click करेंगे उसकर तो तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पे QR code Va जेंडेट हो जाएगे QR code जनरेट होनेक बाद आप लोग किसी भी application से जिससे payment होता है चाहे phone पे Google पे पे ATM जिससे भी हो आप यहां पे payment कर सकते हैं जैसे ही payment करेंगे तो आपका यहां पे receiving download हो जाए receiving download होने के बाद 5-7 दिन में आपका आधार update हो जाएंगे और यहां से आप लोग सिर्फ आधार card में address update कर सकते हैं अगर आप यहां पे दूसरा कुछ update करना चाहते हैं जैसे आप अपने आधार करने mobile लिंक करना चाहते हैं तो आपको आधार सेंटर जाने के जौड पड़ेगी क्योंकि आभी UID से सिर्फ address update हो रहे हैं